7 Habits of Highly Effective People दोस्तो ये बुक Stephen Covey ने 1989 में लिकी थी और इस बुक में Stephen ने 7 Habits के बारे में बात की जो successful लोग अपनी जीवन में use करते हैं उनका life को देखने का नजरिया क्या है और वो अपनी problems को कैसे solve करते हैं दोस्तो habits ही है जो हमें बनाती है हमारा future decide करती है और आज हम जो कुछ भी है वो हमारी current habits या पहले की habits की वज़े से है अगर हमें जीमन में कुछ बहतरीन करना है तो हमें अपनी habits को better करना पड़ेगा और अच्छी habits को अपनाना पड़ेगा Stephen ने इस बुक को 3 पार्ट में डिवाइड किया है habits के बारे में जानने से पहले हम दो important चीजों को जान लेते है नमबर वन, inside out दोस्तों अगर हमें जीमन में successful होना है तो हमें खुद को improve करना होगा इट मेंस हमें अंदर से बाहर की दरफ जाना होगा पहले खुद को improve करना होगा तीरे देरे हमारे आस-पास के लोग भी improve हो जाएंगे दूसरों को correct करना ही कोशिश मत कीजिए पहले खुद correct होगे फिर दूसरों को correct करना ही कोशिश कीजिए नर्मली दो तरीकी के ethics होते है personality ethics और character ethics personality ethics वाला इंसान हमेंसा दूसरों को judge करता रहता है दूसरों को सही करने ही कोशिश करता रहता है उन में कमिया निकालता रहता है लेकिन वैं खुद की तरफ नहीं देखता है वही दूसरी और character ethics वाला इंसान हमेशा खुद को सही करने ही कोशिश करता है अगर उससे गलती होती हो तो उसको accept करके से कुछ ना कुछ हो सकता है ऐसा सबको लगता लेकिन ऐसा किसी की साथ नहीं होता है ओधर ने अप्ना Real Life एक्जमपल बताया है और उन्हें ने बताया किस तरीके से Paradigm Shift होते है किस तरीके से अपकी मांसिटा तुरंत बजल जाती जिससे पूरे restaurant में disturbance हो जाता है और उनकी पिता चुप चाप एक table पर जाके बैट जाते है लेकिन वो बच्चों को रोकने की कोशिश नहीं करते ये सब देखे Stephen को बहुत गुसा आता है और मानी मन सोचे है कि ये कैसा पिता है जो अपने बच्चों को समाल नहीं सकता अराम से बैठा हुआ और उसके बच्चे सब को disturb कर रहे है ये क्या कर रहा है लेकिन जब बच्चे बहुत ज्यादा शोर मचाने लग जाते है वो disturbance ज्यादा हो जाती है तो Stephen से रुका नहीं जाता तो Stephen जाके उस इंसान से पूछता है अरे भाई अपने बच्चे को समाल नहीं सकते तो लेके क्यों आई हो रेस्टरेंट है Stephen उस पर गुसा होने लग जाता है तो मैं आदमी धर-तराती हुई, धीमी सी, कापती ही विवाज में बोलता है कि ओ, हाँ, मुझे कुछ तो करना चाहिए, मुझे समझ नहीं आ रहा अच्चुली, अभी हम होस्पिटल से आया है और एक गंटे पहले ही, इनकी ममी की डैथ हो गई है मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या करूँ ये सुनकर Stephen चोक जाता है Stephen का paradigm shift हो जाता है अब तक जो उनके mind में था, वो सब खतम हो जाता है और उस इनसान के परती सहाओनी बूती आ जाती है तो जरूरी है सामने वाले की situation को समझना सामने वाले के बारे में जानना और उसके बाद ही कुछ decide करना इसी को paradigm shift करते है दोस्तो अब बात करते है तीन habits की तो हम इस वीडियो में देखने वाले है पहली habit है proactive बनना दोस्तो इनसान हमें साथ तरक्की पे ध्यान देता है self awareness पे ध्यान देता है और इनसानों की यही बात हमें जानवरों से अलग करती है कि हम सोच समझ सकते है self realization कर सकते है और जानवरों के अंदर self realization, self awareness नहीं होती है अगर मैं आपसे question पूछूँ कि आज आप जो भी हो चाहिए वो आप खुश हो, दुखी हो, सफल हो, ऐसफल हो तो आपकी situation का कौन धिमिदा है proactive लोग वो होते है जो जानते है कि जो मैंने decision कल लिये थी जो habits मेरी कल थी, जो काम मैंने पहले किये है उसी की वज़े से आज मैं इस situation में हूँ आज आप जो भी हो, खुद की वज़े से हो अगर आप दुखी हो, तो खुद की वज़े से हो अगर आप खुश हो और successful हो तो खुद की वज़ा से हो इसमें दूसरों की कोई गलती नहीं है proactive लोग कभी भी दूसरों की गलतिया नहीं निकालते वो हमेशा खुद को improve करते हैं खुद पर धानतेते हैं और अपनी life के CEO योग खुद होते हैं इसलिए आप भी दूसरों पर लगाना छोड़ दो वरना कभी successful नहीं होगे दूसरी और reactive लोग होते हैं जो हर चीज़ पर react करते हैं हर situation के लिए दूसरों को blame करते हैं लेकिन आपको proactive होना है reactive नहीं होना है और proactive होने के लिए आपको अपना circle of influence बढ़ाना होगा और अपना circle of concern को छोटा करना होगा proactive लोग हमेशा circle of influence को बढ़ाने के सोचते हैं जो भी चीज़े आपके control में हैं जिन चीज़ों को आप ठीक कर सकते हो आपको उन पर फोकस करना है जो चीज़े आपके control से बाहर है उनका आप कुछ नहीं कर सकते तो उनके वारे में चिंता करके कोई फायदा नहीं है आपके circle of concern को आपको छोटा करना है circle of influence and circle of concern पे एक छोटी सी clip बनाई है आई बटन पे उसका link है अब बात करते हैं second habit की begin with the end in mind दोस्तों महां लेजी आप किसी के अंतिम संसकार में गए हो वह हैं आपका बहुत ही खास इंसान था दोस्तों से क्या सुनना चाते हो तो ओतर ने किसी भी काम को start करने से पहले उसके end के बारे में सोचने को कहा है यह बहुत जरूरी है क्योंकि इसी से हमारा end goal decide होगा इसी से हमारी direction मिलेगी दोस्तों हर चीज दो बार होती है पहले आपके मन में और दूसरा physical level पे कोई भी action लेने से पहले आप उसके बारे में सोचते हो तो उसी action को आप पहले mind मिलेते हो तो सबसे पहले आपको mental level पे अपने actions को सही करना होगा उसके बाद आप physical level पे अपने actions को ठीक कर पाओगे दोस्तो circle of influence को बढ़ाने के लिए आपको उसको center सही सूज करना होगा अगर आपके circle of influence का center कोई चीज है तो आप सिर्फ उसी चीज पर फोकस करोगे लेकिन overall आप नहीं grow कर पाओगे तो आप जो कुछ भी करोगे अपनी wife के लिए करोगे लेकिन आपको सबके लिए करना है आपको एक balance circle of influence बनाना है उसके आपको सिधानत बनाने होगे उसके लिए आपको principles बनाने होगे जो सबके बारे में सोचे सबको balance करते वे चले क्योंकि principles को change नहीं किया जाता principles हमेशा foundation होती है आपके principle सही है तो आपका circle of influence बढ़ता जाएगा और आप एक direction में आगे बढ़ते जाओगी habit no.3 put first thing first दोस्तो ये habit बहुत ज़रूरी है क्योंकि इजी habit की मदद से आप अपने पूरे दिन को अच्छे से schedule कर पाऊगे आप high value वाले काम कर पाऊगे और low value वाले काम को निकाल पाऊगे अपने life से ज़रा सोचो आप अपना time कैसे spend करते हो I'm sure 90% लोगों को नहीं बता चलता कि उनका दिन कैसे चला जाता है specially छुटी वाला दिन तो author ने इसमें time management के लिए एक matrix बताया है दोस्तो time management matrix को चार पार्ट में डिवाइड किया गया है नमबर एक urgent, not urgent, not important और important important और urgent पार्ट में वो चीज़े आती है जैसे कोई crisis हो गया, कोई urgent situation होगी जिसमें आपको involve होना पड़ेगा important और not urgent वाले task आपके लिए बहुत जरूरी है लेकिन urgent है, it means आपने इस काम को पहले नहीं किया और अब बिल्कुल deadline के time में आप इस फोकस कर रहे हो and fourth quadrant में आता है not urgent, not important मुझे लगता है दोस्तों ये काम तो आपको करना ही नहीं चीज़े जैसे social media यूज करना, फालतों के time pass करना, games बगारे खेलना तो दोस्तो time management matrix के उपर मैंने बहुत ही detailed वीडियो बनाई है अंकूर वारी को sir का course भी लिया था, उसमें भी इस matrix के बारे में बात की है अगर आपको time management matrix को detail में समझना है और उसको अपने जीवन में यूज करना है तो left वाली वीडियो पर क्लिक करके आपसको देख सकते हो और ना right वाली वीडियो भी बहुत काम की है मिलते हैं part 2 में